नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपके घर में जो बिजली का कनेक्शन है वो north Bihar power distributor company या फिर south Bihar power distributor company से आया होगा, क्योंकि बेसिकली आप बिहार से बिलोंग करते हैं तो दो ही कंपनी है जो आपको बिजली का जो भी सर्विस है वो प्रोवाइड करती है। ऐसे में दोस्तों आए दिन हम काफ़ी सारे ऐसे समस्या देखते हैं कि आपको जो है बिजली से बहुत सारे मतलब प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में जो बिजली का कनेक्शन है उसका मीटर ख़राब हो गया है, आपने कंप्लेन किया है, कोई सुनवाई नहीं है। आपका जो मीटर है बहुत फास्ट चल रहा है, जैसे कि ज़रूरत से ज़्यादा जो है आपका बिजली बिल जनरेट हो रहा है। साथ ही साथ कई बार गलती से आपका बिजली का बिल ज़्यादा आ जाता है, वो भी आपका प्रॉब्लम है। साथ ही साथ कई सारे लोग कनेक्शन के लिए अप्लाई कर दिए हैं जिनका कनेक्शन भी नहीं हो रहा है। मतलब कि किसी भी तरह का कनेक्शन से प्रॉब्लम है, मीटर से प्रॉब्लम है, बिजली से प्रॉब्लम है या फिर किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, उसका जो है अब निवारण ऑन द स्पॉट किया जाएगा और आपके गांव में किया जाएगा। बेसिकली आपको हम बता दें कि आप सभी को पता ही होता है कि इन जैसा जो भी समस्या होता है, मतलब कि बिजली से संबंधित जो भी समस्या होता है उसको सॉल्व करवाने के लिए आपको जो है जो बिजली ऑफिस होता है वहाँ पे जाना होता है। ऐसे में वहाँ के जो भी पदाधिकारी होते हैं, जो भी कर्मचारी होते हैं, जल्दी आपका बात नहीं सुनते हैं, कई बार आपको दौड़ाते हैं, ऐसे में लोग परेशान होकर छोड़ देते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बीच में एक अपडेट निकल के आया हुआ था कि जो भी बिजली से रिगार्डिंग कंप्लेन होगा वो अंचल में यानी कि ब्लॉक में एक कैंप लगाया जाएगा, मतलब कि सात दिन पे एक बार कैंप लगेगा, उस कैंप में जाकर अपना काम को करवा सकते हैं। कुछ भी आप सुधार करना चाहते हैं, कंप्लेन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये भी इफेक्टिव नहीं हुआ, मतलब लोग वहाँ पे पहुँच ही नहीं पा रहे थे। आ, कई सारे लोगों को पता भी नहीं था कि कौन सा दिन को लगता है, कब लगता है। तो ऐसे में जो है बहुत सारे ऐसे बिजली का काम है जो अभी भी पेंडिंग पड़े हुए हैं। लेकिन अगर आपका बिजली का बिल ज़्यादा आ गया है, किसी भी तरह का समस्या है, तो अब आपको बिजली का जो चक्कर है वो नहीं लगाना पड़ेगा, ना ही आपको अंचल का चक्कर लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे बिजली जो कंपनी है वो खुद यहाँ पे एक योजना लाई हुई है जिसके माध्यम से बिजली के जो भी लोग हैं वो आपके गांव में आएंगे। मतलब कि जो भी इससे संबंधित अफसर होते हैं, कर्मचारी होते हैं, आपके गांव में आएंगे और गांव में आने के बाद एक कैंप लगेगा। उस कैंप में जो भी आपका प्रॉब्लम है उसको जो है सॉर्ट आउट किया जाएगा और बहुत जल्द यहाँ पे सॉर्ट आउट किया जाएगा। तो इसके रिगार्डिंग कहीं ना कहीं अगर आपका भी किसी भी तरह का समस्या है, सबसे ज़्यादा समस्या है लोगों का बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है। अभी रिसेंटली हमारे आस में पास में ही एक मतलब मेरे भैया है जो कि मतलब वो पिछली दिसंबर में ही बिजली का बिल जमा किए हुए थे। उसके बाद क्या हुआ कि उनका जब फरवरी में बिल जनरेट हुआ तो उनका जो बिल है मतलब ज़रूरत से ज़्यादा आया हुआ था। मतलब कि बताइए दो महीना का बिल अठारह हज़ार बीस हज़ार कैसे आ सकता है। तो उन्होंने कंप्लेन करने के लिए एप्लीकेशन लिखवाया हुआ है, हालांकि हमने एप्लीकेशन लिखा है बट उस पर सुनवाई होगा कि नहीं होगा ये हमें पता नहीं है। क्योंकि क्या होता है कि जो भी जेई साहब होते हैं उनके पास एप्लीकेशन दिया जाता है, एप्लीकेशन के बाद जो भी वो प्रोसेस होता है उसको फॉलो किया जाता है। बिजली का बिल कम होगा कि नहीं होगा, कब होगा, इसके रिगार्डिंग हमें भी कुछ नॉलेज नहीं है। आप ऑनलाइन भी कंप्लेन करेंगे तो कहीं ना कहीं बहुत देर से सुनवाई होता है। तो अब यहाँ पे जो लोग बिजली के जो भी अफसर आ रहे हैं आपके गांव में कैंप लगाएंगे, उस कैंप के माध्यम से इन सब समस्याओं का जो भी समाधान है वो निकलेगा और बहुत जल्द से जल्द इसका जो समाधान है वो हो पाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों आपको हम बता दें कि ये जो कैंप लगाए जाएंगे फरवरी से लेकर मार्च के बीच में लगाए जाएंगे। तो अभी हम फरवरी में वीडियो शूट कर रहे हैं, आई थिंक दस फरवरी को हम वीडियो शूट कर रहे हैं। तो फरवरी से लेकर मार्च के बीच में गांव-गांव में घूमकर कैंप लगेगा। उस कैंप के माध्यम से जो भी लोगों का बिजली का समस्या है वो सारे को सॉर्ट आउट किया जाएगा। आप, आपको वहाँ पे जाना होगा, जो भी आपका समस्या है वहाँ पे आप जाकर बताएंगे उनको। उसके बाद देखा जाएगा कि आपका वाकई में समस्या है कि नहीं है, और आपका समस्या होगा तो उसको हल करने की कोशिश की जाएगी। तो कहीं ना कहीं बहुत ही बढ़िया अपडेट है, आप भी पता कर सकते हैं अपने गांव में, अपने पंचायत पे कि कहाँ जो है बिजली का कैंप लगा हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि मैंने जो भी जानकारी आपको दिया है उससे आपको थोड़ा थोड़ा बेनिफिट हुआ होगा, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग कमेंट करके पूछते रहते हैं कि सर हमारा बिजली का बिल ज़्यादा आ गया है, हम क्या करें, बिजली ऑफिस दौड़ दौड़ के हम जा रहे हैं, कुछ हो नहीं रहा है। तो हो सकता है कि अगर आप वाकई में बिजली का बिल आपका ज़्यादा आया हुआ है तो यहाँ से आपका जो है प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। एक बार कंप्लेन करिएगा, जाइएगा, मिलिएगा, जो भी वहाँ से होगा वो ज़रूर करेंगे और आपका जहाँ तक मदद होगा वहाँ तक ये लोग आपका मदद करेंगे। तो बस यही जानकारी था। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा। आपके मन में कोई डाउट होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।